इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते ह हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी नो सेंस टैबलेट एसर दवाओं से मिलकर बना है जिसका इस्तेमाल diabetes दाद या रीड की हड़ी में चोड के कारण नसों को हुए नुकसान के कारण लंबे समय तक चलने वाले यानि की पुराने दर्द के इलाज में किया जाता है यह दर्द और इससे जुड़े लक्षनों जैसे मूड में बदलाव, नीन की समस्या और ठकान को कम करता है ऐसा माना जाता है कि यह खशतिग्रस्त नसों और मस्तिश के माध्यम से यात्रा करने वाले दर्द संकेतों में हस्तक्षेप करके काम करता है इसमें पोशक तत्वों की खुराग भी शामिल है जो तंत्रिका चालन में सुधार के लिए आवश्यक है इसे काम करने में कुछ हफते लगते हैं इसलिए आपको इसे नियमित रूप से लेने की जरूरत है भले ही आपको लगे कि यह कोई अच्छा काम नहीं कर रहा है एक बार आपके लक्षन चले जाने के बाद भी आपको तब तक दवा लेते रहना चाहिए जब तक कि आपका डॉक्टर आपको रुखने की सलाह न दे इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगलने, इसे चबाए, कुछले या तोड़े नहीं नोसेंस टैबलेंट एसर भोजन के साथ है बिना भोजन किये इसे लिया जा सकता है लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए नोसेंस टेबलेट एसार तीन दवाओं का सयोजन होता है प्रेगाबेलिन, नौट्रिप्टिलाइन और मिथाइल कोबालामिन प्रेगेबलिन एक अलफा दो डेल्टा लिगेंड है जो तंत्रिका कोशिकाओं की केल्शियम चैनल गतिविधी को संशोधित करके दर्ग को कम करता है नौट्रिप्टिलाइन एक ट्राइसाइकलिंक एंटिडिप्रेसेंट है जो मस्तिश्क में दर्द संकेतों की गति को रोकने वाले रासायन एक दूतों यानि की सेरोटॉनिन और नौरेड्रिना लाइन के स्तर को बढ़ाता है मिथाइल को बालामिन विटमिन बी का एक रूप है जो माइलिन के उत्पादन में मदद करता है एक पदार्ट जो तंत्रिका तंतुओं की रक्षा करता है और क्षतिग्रस्ट तंत्रिका कोशिकाओं को फिर से जीवन्त करता है साथ में वे नियूरोपेथिक दर्द यानि की ख्षतिग्रस्ट नसों से दर्द से राहत देते हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओन नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद